अज हम जाएंगे एशिंट लैंड अरे वाई ये तो बहुत ही बढ़िया जगा है वैसे हाईवे पर ट्राफिक बहुत बुरा था ना पर अब तो पहुंच गए एक बात तो है टोल टैक्स बहुत ज्यादा था लेकिन मैंने फैसला कर लिया है मैं वो सारे पैसे यहाँ पर वसूल लूँगी अरे ये शिंशान कहाँ चला गया माम डानी दे रहे ये मुझे भी नए कपड़े लेने है अरे वाई ये कितने अच्छे लग रहे है हाँ मैं कौन सा लूँ हाँ इतना मेंगा मां तो ये वाला पहनूँगा बताओ कैसा बोलो पांच हजार ये महगा है आप गरीब समुराई के कपड़े पहन लीजिए ये आप पर जचता है लेकिन क्यों? वाद एड़ आपी अच्छा लग रहे है सच्छ में बेटा है? और मैं लूँगी मैं तो प्रिंसेस के कपड़े पहनूँगी ये अच्छी बात नहीं है मिट्सी तुम एक प्रिंसेस क्यों बनोगी जबके मैं घरीब समुराई बनूँगा शिकायद मत कीजी डैड ये आप बहुत अच्छी लग रही है तुम क्याते तो ऐसा ही सही मैं एक प्रिंसेस हूँ जो बहुत नाजो से बली है बहुत नाजो से क्या आप जंगल प्रिंसेस है मुझे आज पह याद है मुझे कभी मेहल से बाहर जाने की अजाज़त नहीं थी मम, मुझे लगता है आप कुछ जादा ही कंफ्यूज हो रही है हाँ लेकिन ये सच्चाई है ये वाला ले लो वो बहुत महेंगा है मिच्सी प्रिंसेस दुश्मनों से अपनी पहचान चुपाकर बाहर घूमती थी एक आम लड़की की तरह तो तुमने सोच ही लिया है कि तुम प्रिंसेस बनोगी मैं हूँ सबसे बेहतरीन सेमुराई और मैं हूँ प्रिंसेस मिच्सी जो एक आम लड़की की तरह रह रही है ताकि वो आजादी से घूम सके हम दोनों ही बिलकुल रोह लग रहे हैं है ना वाओ ये तो बहुत ही बड़िया है चलो सिटी के और अंदर चलते हैं और फोटोस हींचते हैं हाँ हाँ चलिये चलते हैं आप दोनों मुझे बूली गए मुझे भी एक बड़िया सा नाम चाहिए अरे हाँ इसका नाम क्या हो सकता है हम इसे कह सकते है मददगार शेंचन क्या सा रहेगा बोलो यह तो बाती बढ़िया हो मैं आपकी क्या मददग कर सकता हूँ मुझे असमेदगार शेंचन क्या सबको यह सबको यह सबको यह पसंद आएगा तुम हमेशा ऐसे कर पर्षयों करते हैं अरे मिक्सीस में यह जान बूच कर नहीं किया इस भागदोर में मुझे भूख लगाई चलिए कुछ खाते हैं अरे तुम ठीक तो होना शिंचन बेटा चोट की वज़े से यह फिट नहीं हो रही आपका स्वागत है तीन लोगों के लिए टेबल प्लीज मैं हूँ वीर शिंचन मैं पांच साल का हूँ मैं इतने वागों प्रिंसेस कभी नहीं देखी मैंने भी नहीं देखी ओके मैं अभी वापस आथी अरे आंटी हमें जूस चाहिए ज़रा जल्दी करेंगी आंटी तुमारे इतने हिमत सिनो एंकल मेरी माम जंदलांट के प्रिंसेस है इन्होंने मामूली कपड़े पहन रखे है और बेशक देखने में वो प्रिंसेस नहीं लगती है पर यही सच है निंजा कासल फीक है चलो उंदर चलते हैं पैचानाई कौन है? डाट का यह चोर है यह एक निंजा है निंजा कासल में आप सब कस्वागत पसंदे माफ करना यह ललका बहुत है ज़्यादा इधर आओ तुम इस जगा के अंदर आना आसान है लेकिन निकलना बहुत मुश्किल है लेकिन अगर आपको इस जगा से बाहर निकल कर सुन्दर स्वर्च में जाना है तो आपको वहाँ जाने किला भी ढूणनी होगी इन्होंने क्या कहा मुझे कुछ भी समझ में नहीं है निंजा का मतलब पारन होता है हमें माफ कीजिएगा ठीक है तो हम मैं चलता हूँ अरे निंजा अंकल गयाब हो गई अब उस बच्चे को मैं बज़ा चखाऊंगा निंजा अंकल को दूर निकाला मैंने आपको दूर निकाला अब आपको मुझे एक लाक रुपे देने होंगी यहां खड़े मत रहो जल्दी से आगे चाओ तब जाते हैं यह कमरा ठीक लगता है सही कहाँ, वैसे ही आखरी कमरा है अच्छा कमरा है ना, इसका रेंट क्या होगा? तुम चुप रहो शिंचान इस कमरे में बहुत सारे ट्रिक्स और ट्रैप्स है सच मुश ड़ड, कैसे सिकर दो स्ट्रैप्स? मुझे सप्राइज गिफ्स बहुत पसंद है खास करके जो अचानक बिली तुम बस गिफ्स के बारे में सोचते रहते हो पर तुमें मिलते कभी नहीं शिंचन अलमारी खोलो और देखो अंदर क्या है बेटा क्या मैं मैट्रेस बिछा दू? पर अभी तो दो पहर ही है आपको मेरी आराम का कितना ख्याल है डड़ क्यों नहीं होगा बेटा शिंचन मुझे लग रहा जो लोबी हम धून रहे हैं वो यहीं कहीं चेपी हुई है वैसा करते हम लोग धूनना शुरू करते हैं तुम लोग उस तरफ ढूनड़ो मैं मैट्रेस के पीछे देखता हूँ ओके ड़ाद ओके माम ड़ाद अज मैं और ड़ाद बचाएंगे माम को ओ नो मेरे माम और ड़ाद कहाँ चलेगे उन्हें कहाँ डूनू निंजा कासल में आप दोनों का स्वागत है माम ड़ाद आप कहाँ चलेगे जहां भी हो जल्दी से मिल जाओ यह कितना क्यूट है शिंचन बेटा अरे मुझे लगा वो अथ के साथ है क्या का है एक इवेंट? कर लिया होगा यही जगा है वो तो मैं भी देख रहा हूँ मुझे नहीं पता कि तुमारी वाइफ कहाँ पर है जाओ क्या? लेकिन यहां पर एक बार जुआ जाता है वो चाहकर भी वापस नहीं जा पाता है यह तो सच में ड्रामा सीरियल जैसा है यह आपके पैकेज कहीं हिस्सा है माडम? हाँ, यह पैकेज कहीं हिस्सा था आई, बच्चा अरे, मिच्सी की आवाज? मैंने कहा बार निकलो लेकिन वो आवाज तो एक बाद बताओ, क्या तुम एक समुराई हो? मैं तो नौकरी करता हूँ अगर तुम समुराई नहीं हो तो जाओ यहां से, बना तुम जाता नहीं वो तो सच में बहुत पनी था है ना? हाँ, सच में बहुत पनी था अब तो हमारी ये ट्रिप कुछ ज़्यादा ही अजीब हो तो जा रही है शिंचन बेटा ऐसे उदास होने से तो ट्रिप बेकार हो जाएगी, हमें एंजॉई करना चाहिए पर तुमारी मॉम का क्या करें? मॉम तो अपना ध्यान खुद रख सकती है डैड शायद तुम ठी कहते हो वैसे भी ये सब कुछ असली तो है नहीं, सिर्फ इस ट्रिप का हिस्सा है Excuse me, क्या आप हमारे साथ पोटो के चाहना चाहेंगे? मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे भी कोई प्रॉब्लम नहीं क्या बात है? तो पहले मेरी कीचू, सब तयार है? तू? लगता है तुमारी मॉम बहुत मज़े कर रही है शाद इसलिए वो हम दोनों को नहीं रूण रही है, बेटा सुनिए डाद मुझे बहुत जोर की भूख लगी है भूख तो मुझे भी लगी है, बेटा डाद, आप पे एक अप्रे सूट कर रहे है मुझे भी ऐसा है लगता है, बेटा सर्क, आपका स्वागत है देखा तुम दोनों को जरा मास्टर नुहारा आप अरे, कितन निजा अंकल है अरे, आप यहाँ पर? असल में यहाँ लोगों की कभी है ओ अच्छा इस वक्त मैं यहाँ पर निजा नहीं हूँ यहाँ पर इस वक्त मैं कुका काम कर रहा हूँ आपका यहाँ पर सुआगत है, मास्टर नुहारा थैंक यू इन अंकल का चेहरा कितना बड़ा है अई प्रावशिंचान क्या हर जगा तुमें बोलने के जरूरा था मैंने सुना है तुम्हारी वाइफ को कुछ लोग करना करके ले गए है यह बात सच है आप अभी वहाँ उन्हें बचाने ही जा रहे हूँगे न मैं भी आपके साथ मदद के लिए चलता हूँ यह लोग गाउं से यहां आए हैं और आपकी मदद करना चाहते हैं बिस्टर रोहारा हां लगता आप मुझे भी कुछ करना चाहिए चलो सब लोग चलते हैं लेकिन कहा तुम्हारी माताश्री को बचाने समझे माताश्री का मितलब तुम्हारी माम शिंचैन अब तुम्हें बताना ही पड़ेगा कि मैं कौन हूँ आजाओ हम बीर योद्ध्याओं को तुम अपनी तलवारों से डराना चाहते हो हां चलो आगे बहुँ यह यह कीनत बहत आसान है नेभी करना ही यह बिक्षे आप क्या कर रहें, पास्टर? आप भी कबर पर जो चीज है, वो सजाने के लिए नहीं है? अब मेरी समझ में आ गया. आखिर कर मैं तो एक ही रहूँ. अब मैं सब को सबग सिखाऊंगा. आप बहुत बढ़िया कर रहे हैं, मिस्टर नुहारा. तारीफ के लिए बहुत बहुत शुक्रिया. अब ज़रा देखते हैं के आप में कितना टालेंट है. आपने देखा, अंकल? ये लोग हमसे कैसे हार रहे हैं, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है. ये सच मुछ कितना असली है? अना? मिस्टर नुहारा, हम तो समझेते क्या हैं? आप सच मुछ में एक सामुराई है.